साथियों, एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशनों के हलावा, आज यहाँ अनेक पथों का, मार्गों का भी लोकारपन हुआ है, राम पत, भक्ती पत, धर्म पत, और स्री राम जन्म भूमी पत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग स्थलो का लोकारपन किया गया है, नए मेडिकल कॉलेज से हाँ, आरोग्य की सुभिदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे, इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पित है सर्यू जी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चोख हो या राम कतास्तल ये अयोध्या की पहतान बढ़ा रहे हैं अयोध्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बढ़ाएगी विकास के इन कारियों से अयोध्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इससे यहां के टेक्सी वाले रिक्साँ वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल बेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे मोटे दुकानदार भाई सभी की आए बढ़ेगी मेरे परिवार जनो आज यहां आदुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देशने उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आदुनिक ट्रेन बेश को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की यह त्री शक्ति भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन अयोद्या से गुजर रही है दिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए बग्व राम मंदिर में विराजने जा रहे हैं राम लदा के दर्सन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन विशेद रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोच्वामित तुल्सिदाज जी ने कहा है परहित सरीस दर्म नहीं भाई पर पीड़ा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और करतब्य नहीं है आधुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेन गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सल लंबी दूरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आमद्ली नहीं है वे भी आधुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीबा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राज्य की पहली अमरिद भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेनों की बधाई दिऊंगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोडने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमिका निभा रही है देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन काशी के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेने चल रही है काशी, वैश्णो देवी के लिए कट्रा, उज्जेन, पुषकर, तिरुपती, शिरडी, अमरिसर, मदुरई, आस्ता के ऐसे हर बड़े केंद्रों को बंदे भारत जोड रही है इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनन्द विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अमरिसर से दिल्ली, कोईमटूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शैरों की बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू हुई है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है, और बंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्व भी है बहुत ही कम समय में बंदे भारत से डेड़ करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके है विशेशतोर पर युवापीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों, हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वर रहा है अपना गवरवशाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामे स्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा द्वार का दिश से जगनाजपुरी की यात्रा द्वादर्श जोतिली की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मानसरोबर यात्रा कावड यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई ने कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जुड़ते रहते हैं तमिलनाडु में भी कई यात्रा ये प्रसिद्ध है सिवस्थल पनाद यात्ति रही